नमस्कार सिटी पोस्ट लाइब में आपका स्वागत है मैं हूँ स्रकान प्रत्यूस आपके लिए बड़ी खबर लेकर आया हूँ राजनिती गलियारे से खबर है आपके जहन में कई सवाल चल रहे होंगे मुझे पता है आप सोच रहे होंगे कि उपिंदर को स्वाहा क्या फ है असला लेंगे जब वो तैक कर लेंगे तब हम बताएंगे आपको लेकिन उसके पहले बता दूं कि बीजेपी ने अपने चुनावी अभियान के शुरुआत कर दी है आज बीजेपी के प्रदेश पार्टी कर्याले में एक बहुत अहम बैठक हुई है जिसमें बीजेपी चुनावी अभियान के शुरुआत कर देना है तो बीजेपी 16 दिसमबर से अपने चुनावी अभियान की बिधिवत शुरुआत बिहार में कर देगी और यह अभियान चलेगा 30 दिसमबर तक यानि 15 दिनों का यह चुनावी अभियान होगा प्रथम चलन का चुनावी अभि समझे गे ना यानि पैदल चलना है नेता पैदल चलेंगे थोड़ा मेनत करेंगे पसीना बाहेंगे जाड לו और गाओं गाओं पहुंचेंगे घरगर पहुंचेंगे और लोगों को समझाएंगे कि पीए मोदी ने क्या किया है कैसे भारत को बदल दिया है जो सपना दिखाया था उसे पूरा करने के लिए वो क्या कर रहे है और ये भी फिडमेक मिल जाएगा कि लोग क्या सोच रहे है अगर खराब सोच रहे है तो बिजे पिकेनेता उन्हें समझाएंगे कि भाई चार साल में क्या होता है जादवी छड़ी तो है नहीं किसी के पास और आप चाहते हैं कि बड़ा परिवर्तन हो बेरोजगारी दूर हो जाए भ्रस्टाचार खत्म हो जाए इंफ्रास्ट्रक्चर दुरुस्त हो जाए तो समय देना पड़ेगा एक दिन में तो ब्रीज बनेगा नहीं एक दिन में तो सिक्स लेन की संके चारो तरफ बनने ही जाएंगी तो थोड़ा समय देना पड़ेगा आपने कांग्रेस को बहुत समय दिया है तो यह वो समझाएंगे भी और बताएंगे भी कि BJP ने अब तक क्या किया है घर घर पड़िवार पड़िवार तक कोड़ करेंगे और यह आवान करेंगे कि इस देश में 2019 उन्हें जो सरकार बनने वाली है उसके मुख्या उसके प्रधान मंतरी नरिन मोदी हो इसके लिए जंदा से आशिक बाद माद उनकी नराजगी से बिलकुल BJP के नेता बे परवा है उनको चिंता ही नहीं है क्यों एंडिये छोड़ेंगे महागडवंदन में जाएंगे तो क्या होगा जाने दीजिए रहना है तो रहें जाना है तो जाएं वाला इटिचूड है तो उपेंदर कुस वहा फैसला लेंगे कल तक ले लेंगे आज नौ तारिक है दस तारिक को ले लेंगे क्योंकि एगारख तारिक को पांच राज़ियों के बिधान सभाचुनाओ के नतीजे सामने आने वाले हैं आप देखी चुके हैं ना कि एगजिटपल के जो नतीजे सामने आ रहे हैं बीजेपी साफ है यानि मोधी का मैजिक नहीं चला है बिधान सभाचुनाओ में अगर नतीजे आ जाएंगे उसके बाद उपेंदर कुस वहा छोड़ेंगे बीजेपी को तो कहा जाएगा यही न कि लग गया कि नईया डूब रहे तो भाग रहे हैं तो उससे पहले फैसला लेना पड़ेगा उनको तो मान कर चलिए कि उपेंदर कुस वहा दस तारीक को मंत्रीपद से स्थिपा दे देंगे अगर इंडियो को छोड़ना है तो नहीं तो महागटवंदन को भूल जाएंगे अब कितनी तरजीह मिलेगी उनको इंडिये में और इंडिये छोड़ेंगे तो महागटवंदन में क्या पाएंगे इसको लेकर भी आपके जहन में सवाल उठ रहा होगा सभाविक है महागटवंदन की नेताओं का सब्रकाबान भी तूट चुका है अब वो भी सवाल उठाने लगे हैं कि कुर्शी का मो छोड़िएगा नहीं कब तक आप भभवी आते रहिएगा कब कब धमकी देते रहिएगा नहीं चलेगा या तो छोड़िए इधर आईए और नहीं तो चुपचाप इंडिये के साथ बने रहिए मान अपमान की बात मत करिए तो उपेंद्र कुसवाहा तो बैचारे खुद नहीं जानते क्या करना है तो अब पार्टी की तरफ से दबाव बनने लगा है कि छोड़ना है तो छोड़ देना है दस्तारी को मंत्री पद को इस्तिपा दिए ठोकर मारिए और सहिद बन जाए नाखुन कटाकर विजेपी के निता तो यहीं न कह रहे हैं जेडियू के निता कि नाखुन कटाकर सहिद बनने चले हैं तो उपेंदर कुस्वाहा को फैसला लेने पड़ेगा कोई अब गुंजाइस नहीं है इस तरह से खेल खेलने की तो खेल क्या होता है इंतजार करिए इतना दिन इंतजार कर लिया तो एक दिन और इंतजार करिए सच्चाई आपके सामने आज आजाएगी हम भरोसा दिलाते हैं कि सबसे पहले आपके मुबाइल में घुश कर हम आपको बताएंगे कि उपेंदर को सौहाने मंत्री पर छोड़ दिया या इंडिये में जाने रहने का मन बना लिया है या महागडबंदन को भूल गये है आपको एक खबर अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ सेर करना बिलकुल मत भूलिएगा क्योंकि आप ही हमारे संबल है आप हमें देखते हैं इसलिए हमारा मान बढ़ता है इसलिए हमारा खोसला बढ़ता है आपका सहयोग समर्थन लगतार मिल रहा है दो महिने में एक लाग से ज़्यादा लोगों ने सब्सक्राइब किया है उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार